आनव जीवन का लक्ष हम विचार करके देखते हैं तो असपष्ट मालूम होता है कि मनुष्य प्रमात्म प्राप्ति का अधिकारी है जैसे चारो आस्रमों में ब्रह्म चर्य आस्रम के वल पढ़ाई के लिए है इसी तरह 84 लाक योनियों में मनुष्य सरीर ब्रह्म विद्या के लिए उप्योगी है ब्रह्म विद्या की प्राप्ति के लिए ही मनुष्य सरीर है और जगह ऐसा मौका नहीं है ना योगिता है ना कोई अफसर है क्योंकि अन्य योनियों में ऐसा विवेक नहीं होता देवताओं में समझने की ताकत है पर वहाँ भोग बहुत है भोगी आदमी प्रमात्मा में नहीं लग सकता यहाँ भी देखो ज़्यादा धनी वेकती सत्संग में नहीं लगते और जो बहुत गरीब हैं जिनके पास खाने पिने को नहीं है वे भी सत्संग में नहीं लगते उन्हें रोटी कपड़े की चिंता रहती है इसी तरह नर्कों के जीव बहुत दुखी हैं बेचारे उनको तो आफसर ही नहीं मिलता है देवता लोग भोगी हैं उनके पास बहुत संपत्ती है वह वह है पर वे प्रमात्मा में नहीं लगते क्योंकि सुख भोगने में लगे हुए हैं वही उलजे हुए हैं अतः एक मनुस्य ऐसा है जो प्रमात्मा की प्राप्ती में लग सकता है उनमें योगिता है बगवान ने अधिकार दिया है इसलिए मनुस्य सरीर की महिमा बहुत ज़्यादा है देवताओं से भी अधिक है मनुस्य सरीर का महत्ता शरीर तो देवताओं का ही हमारी अपेक्छा बहुत सुद्ध होता है हम लोगों का सरीर बड़ा गंदा है जैसे कोई सुवर मैले से भरा हुआ यदि हमारे पास आजाता है तो उनको छूने का मन नहीं करता दुर्गंद आती है ऐसे ही हम लोगों के सरीर से देवताओं को दुर्गंद आती है ऐसा दिव्य सरीर है उनका हमारे सरीर में पिर्थवी तत्यु की प्रधानता है देवताओं के सरीर में तेजस तत्यु की प्रधानता है परंतु प्रमात्मा की प्राप्ति का अधिकार जितना मनुष्य सरीर वालोई को मिला है इतना उनको नहीं मिला और नहीं मिलता है इसलिए मनुष्य सरीर की बहुत महिमा है उत्तरकांड में स्रीकाज भुसंडी जी से गरूड जी प्रस्न करते हैं कि सबसे उत्तम दे कौन सी है तो काते हैं मनुष्य सरीर सबसे उत्तम है जो की नर्तन सम नहीं कौनियो देही जिव चराचर जातत जेही चर अचर सब जीव इस मनुष्य सरीर की रचना करते हैं मांग रखते हैं ऐसा का कर आगे का नरक स्वर्ग अपवर्ग निसेनी ज्यान विराग भक्ती सुभ देनी मनुष्य दे नरक स्वर्ग और अपवर्ग मौक्स ये तीन देने वाली है इसके सिवाय परमात्मा का ज्यान इस सरीर में हो सकता है संसार से वैराग हो सकता है और भगवान की स्रेष्ट भक्ती इसमें हो सकती है इस सरीर में ये च्छा बातें बताई मनुष्य सरीर एक बड़ा जंग है यहां से चाये जिस तरह जा सकता है ऐसी मनुष्य सरीर की महिमा है इस महिमा को काते हुए पहले ही नाम लिया नरक स्वर्ग अप वर्गन निशेनी नरकों में जा सकता है यह महिमा है कि निंदा मनुष्य सरीर ऐसा है जिसमें नरक मिल सकते हैं तो यह निंदा हुई इसमें तातपर्ज क्या निकला उचाई से उचाई और उची से उची और नीची से नीची चीज मिल सकती है इस मानव सरीर से यह इसकी महिमा है वास्तव में महिमा है सरीर के सदुप्योग की इसका उप्योग ठीक तरह से किया जाए तो भगवान की स्रेष्ट भक्ती मिल जाए वाईरागी मिल जाए सब कुछ मिल जाए ऐसी कोई चीज नहीं जो मनुष्च सरीर से ना मिल सके गीता में आया है यम लब्धवावक चाफरम लभाम मन्यते नाधिकम तत्त जिस लाब की प्राप्ती होने के बाद कोई लाब सेज न रहे मानने में भी नहीं आ सकता है कि इससे बढ़कर कोई लाब होता है और जिसमें इस्तित होने पर वा बड़े भारी दुख से भी विचलित नहीं किया जा सकता किसी कारण सरीर के टुकडे टुकडे के जाए तो टुकडे करने पर भी आनन्द रहे सांती रहे मस्ती रहे दुख से वा विचलित नहीं हो सकता उसके आनन्द में कमी नहीं आ सकती गीता का एक स्लोग है तम विद्याद दुख संयोग वियोगम योग संगितम इतना आनन्द होता है कि दुख वा राता ही नहीं ऐसी चीज प्राप्त हो जाती है और प्राप्त हो सकती है मानव सरीर से मनुस्य सरीर की ऐसी महिमा तत्व प्राप्ती की योगता होने के कारण से है मनुस्य सरीर को प्राप्त करके ऐसी तत्व की प्राप्ती करनी चाहिए उसे फ्राफ्त न करके जूट, कपट, बैमानी, विश्वागात, पाप करके नरक को जाने की तैयारी कर लें तो कितना महान दुख है यह खयाल करने की बात है कि मनुष्य सरीर मिल गया अब भाई अपने को नरकों में नहीं जाना है, तोरासी लाक योनियों में नहीं जाना है नीची योनियों में क्यों जाएं? चोरी करने से, हत्या करने से, वेविचार करने से, हिंसा करने से अबच्छ भक्षन करने से निशिद्यकार करने से मनुष्य नर्पों में जा सकता है कितना सुन्दर अवसर भगवान ने दिया है कि जिसे देवता भी प्राप्त नहीं कर सकते ऐसा उचा स्थान प्राप्त किया जा सकता है इसी जीवन में प्रानों के राते राते बड़ा भारी लाब लिया जा सकता है बहुत सांती बड़ी परसंगता बहुत आनंद इसमें प्राप्त हो जाता है ऐसी प्राप्ती का अवसर है मनुष्य सरी में इसी लिए इसकी महिमा है इसको प्राप्त करके ही और इसको प्राप्त करके भी जो नीचा काम करते हैं वे बहुत बड़ी भूल करते हैं कोई बढ़िया चीज मिल जाए तो उसका लाव लेना चाहिए जैसे किसी को पारस मिल जाए तो उससे लोहे को छुआने से लोहा सोना बन जाए अगर ऐसी पारस से कोई बैठा चटनी पीशता है तो वह पारस चटनी पीशने के लिए थोड़ी ही है या वह पारस चटनी पीशने के लिए थोड़ी ही है पारस पत्थर से चटनी पीशना ही नहीं है कोई अपना सीर ही फोड़ ले तो पारस क्या करे इसी तरह मानव सरी निला है इससे पाप अन्या दुराचार करके नरक और नरकों की प्राप्ति कर लेना अपना सीर फोड़ना है संसार के भोगों में लगना या चटनी पीशना है भोग कहां नहीं मिलेंगे सुर के साथ दस बारा बच्चे होते हैं अब एक दो बच्चे पैदा कर लिए तो क्या कर लिया कौन सा बड़ा काम कर लिया धन कमा लिया तो कौन सा बड़ा काम कर लिया सांप के पास बहुत धन होता है धन के उपर सांप रहते हैं धन को उसके पास भी है धन तो उसके पास भी है धन कमाया तो कौन सी बड़ी बात हो गई ऐसा राम में सुक देखते हैं और कहते हैं कि इसमें सुक भोग लें बंबई में मैंने कुट्टे देखे हैं जिनें बड़े आराम से रखा जाता है बाहर जाते हैं तो मोटर और हवाई जहाज में ले जाते हैं मनुस्यों में भी बहुत कम को ऐसा आराम मिलता है जो कुट्टे को मिलता है भाग्य में ये है भाग्य में है तो कुत्ते को भी ऐसु अराम मिल जाएगा कौन सा काम वांकीरा जाएगा जिसके लिए मनुष्य सरीर नश्च किया जाए भोगों के भोगने में संसार का सुख लेने में धन कमाने में मनुष्य सरीर बरवाद कर देना कितनी बड़ी भूल की बात है जूट खपट बैमानी करके मनुष्य नर्कों की तैयारी कर लेता है यह महान पतन की बात है कितना उच्छा सरीर मिला है मनुस्य को उस सरीर में आकर ऐसा काम कर ले अता सावधान रहना चाहिए कि बड़े से बड़ा काम हमें करना है बढ़ियां से बढ़ियां काम हमें करना है यह काम दूसरी योनी में नहीं हो सकता एक मनुस्य सरीर में किये हुए पापों का 84 लाख योनियों में भोग होता है सच त्रेता द्वापर कली ये चारो यूग बीद जाते हैं 84 लाख योनियां और योनी और नर्कों के कुंड भोगते भोगते फिर भी मनुस्य सरीर में किया हुआ पाप बांकी पढ़ जाता है और पड़ा रहा जाता है बीच में भगवान किरपा करके मनुस्य सरीर देते हैं संचित पाप और पड़े हुए हैं भोगने पर भी सारे पाप समाप्त नहीं होते इतने महान पाफ हैं तो इस मनुष्य सरीर में बनते हैं यह मनुष्य सरीर है जिससे प्रमात्मा की प्राप्ती कर सकते हैं अनंत ब्रमांड जिसके फूर्ना मात्र से चरित होते हैं पंडित होते हैं वे परमात्मा तुम्हारी आज्या मानने के लिए तैयार हो जाते हैं ताही अहिर की छोहरियां छचिया भरी छाज पे नाच नचावे उन गोपियों के इर्दय में भगवान के परती प्रेम होने के कारण वेकाती है लाला छाज दूँगी थोड़ा नाचो भगवान तो उस छाज के लिए नाचने लग जाते हैं लाला बंसी बजाओ छाज पिलाओंगी अब बोलो छाज के बदले वे परमात्मा नाचने और बंसी बजाने को तैयार हैं इतना उचा पद इस मनुष्य सरीर से मिल सकता है इस सरीर की प्राप्ती करके हम फिर कर लें नरक और नरकों की तैयारी महां दुखों की तैयारी जितनी बड़ी भारी गलती है ऐसा मनुष्य सरीर मिल जाए तो बड़े से बड़ा लाब ले लेना चाहिए जैसे विरिंदावन में आ गए हो तो भगवान के दर्शन करो जमना जी की महसनान करो कुछों की जादा लाब की बात कोन सी है जादा पुन्ने दायक उधार करने वाला चीज कोन सी है विरिंदावन में आए हो तो विरिंदावन का अनंदलो अब विरिंदावन में आ कर नाटक सिनेमा देखते हो अरे भाई यहां क्यों आए बंबई कलकत्ता में बहुत बढ़ियां सिनेमा है यह तो तिर्था स्थल है भगवान के दर्शन करो जहां किर्थन होता हो कथा होती हो ऐसी जगा जाओ और विशेश लाब लो विरिंदावन में आए हो ना इसी तरह मनुष्य सरीर में आए हो तो विशेश लाब ले लो पर यहां भी वही काम करते हो जो पसू पक्षी करते हैं वही खाना पिना वही बाल बच्चे पैदा करना यह तो भाईया कुत्ते बन जाओ तो तयार सूर बन जाओ गदे बन जाओ तो तयार कववा बन जाओ तो तयार यह चीजें कौन सी बांकी रहेगी इन चीजों के लिए आये हो क्या मनुष्य सरीर में मनुष्य सरीर क्यों खराब करते हो यह सरीर क्यों प्राप्त किया भगवान ने किर्पा कर सरीर दिया है तो इस सरीर से होने वाले वे लाब लो जो दूसरे सरीर में हो नहीं सकते बड़े भाग मानुस्त तनुपावा सुर दुरलव सव ग्रंत ही गावा मनुस्य सरीर देवताओं को दुरलव है ऐसा ग्रंतों में कहा है ऐसा दुरलव सरीर जिसको प्राप्त करके केवल परमात्मा तत्व की प्राप्ती करनी चाहिए केवल परमात्मा तत्तु में ही सच्चे हिर्दय से एकदम लग जाना चाहिए मौका है भाई जैसे मनुष्य सरीर दूरलव है वैसे कल्यूग भी दूरलव है जैसे मौका कल्यूग में मिलता है वैसा अन्य यूग में नहीं मिलता ऐसा कल्यूग में मौका मिला, उस कल्यूग को प्राप्त करके भोगों में लग गए, अथ्वापापों में लग गए, अन्यायों में लग गए, सास्त्र की दृष्टी से, अन्याय हम भी विचार से देखें, तो अन्याय, लोकिक दृष्टी से अन्याय, लोग देख लें, त प्राप्त करके कितनी हानी की बात है तो हम क्या करें आज दिन तक हुआ सो हुआ गलती हुई तो हुई आज से दिड़ निश्चे कर लो कि समय बरवाद नहीं करेंगे पाप हुआ अन्याय नहीं करेंगे जल्दी से जल्दी तत्तु की प्राप्ति कैसे हो कैसे उस तत्तु का कैसे भगवान के चर्णों में प्रेम हो जाए, ऐसी लालसा लगाओ, प्रस्न क्या हमारा भी प्रेम हो सकता है, क्या इस सरीर से कल्यान हो सकता है, उत्तर ध्यान दे कर सुनें, इस सरीर से ही कल्यान हो सकता है, कल्यान भी आप कर सकते हो लगपती बन जाओ आपके हाथ की बात नहीं मकान ही मारत हो जाए आपके हाथ की बात नहीं संसार में यस, परतिष्ठा, मान, आदर, सत्कार हो जाए आपके हाथ की बात नहीं परमात्मा तत्यु की प्राप्ति करना हाथ की बात है इसमें सब स्वतंत्र है मनुष्य मात्र इसमें स्वतंत्र है कोई प्रतंत्र नहीं क्योंकि बड़े भारी लाप के लिए मनुष्य सरीर मिला है प्रमात्मात्त्य की प्राप्ति के लिए ही मानव सरीर मिला है उसको प्राप्त करना खास काम है मनुस्य ध्यान नहीं देता है रामायन में आया है कब हुक करी करुना नर देई देत इस बिनू हे तुसने ही इस चोपाई पर आप थोड़ा ध्यान दें भगवान विशेश किरपा करके मानव सरीर देते हैं इसका हर्थ क्या हुआ भगवान ने इस जीवन और इस जीव पर विश्वास किया कि इसको मनुस्य सरीर दिया जाए जिससे इसका दुख मिट जाए मेरी प्राप्ती हो जाए इसका कल्यान हो जाए इस भावना से मानव सरीर दिया विशेश किरपा करके जब भगवान की यह भावना है कि मेरे प्राप्ति कर ले तो थोड़ा सा हम भी इधर ध्यान दें तो भगवान का संकल्क सच्चा होने ही वाला है पर ध्यान नहीं देता मनुस्ष भगवान किरपा करके मानव सरीर देते हैं इसका अर्थिया ही है कि प्रमात्मा की प्राप्ति हो सकती है भगवान से और भगवान ने विश्वास किया यदि यहां आकर जीव भगवान की प्राप्ति नहीं करता तो भगवान के साथ विश्वागात करता है यहां कर पाप जूट कपट करता है तो बड़ा भारी नुकसान है निशे कर लोग की आज से पाप नहीं करोगे अन्याई नहीं करोगे और भगवत भक्ती और भगवत की प्राप्ती करोगे जैसे व्यापारी व्यापार खोजता है इस तरह प्रमात्मा तत्व की प्राप्ती के लिए खोज में लगना चाहिए आपको कोई संत मात्मा मिल जाए कोई भगवत प्रुष मिल जाए तो उनसे पूछो कि भगवान कैसे मिले भगवान के चर्णों में प्रेम कैसे हो मुक्ती कैसे मिलेगी जीव मुक्ती कैसे हो इस बात की लाल सा जगाओ तो जै के जै पर सत्त सने हूँ सोते ही मिलाई ना कछू संदे हूँ बोलिये प्रेम से स्री सद्गुरु महराज की जै जै करें